इस्प्रिच्वल टूरिजम में बढ़ोत्री हो रही है आयोध्या, वराणसी, व्रिंदावन, हरिद्वार, तिरुपती, आदी जैसे धार्मिक शेहरों में हालिया समय में कई बड़े प्रोजक्ट लॉंच हुए हैं वहीं जनवरी में राममंदिर के घाचन के बाद आयोध्या में प्रोपटी मार्केट में एक खासी तेजी देखी गई और जमीनों के दाम आस्वान चु रहे हैं जिसकी बाद इन शेहरों में डेवलप्मेंट की गती अब तेज हो चुकी है कई बड़े प्रोपटी डेवलपर अब बड़े शेहरों की जगा धार्मिक शेहरों की और मूव कर रहे हैं इस बदलते ट्रेंड का फाइदा रियल स्टेट सेक्टर को भी हो रहा है नए ट्रेंड के बीच जहां एक और धार्मिक परेचन में तेज़ी आई है वहीं रियल स्टेट सेक्टर में भी बदला हुआ है दिल्ली और मुंबई बेस्ट कई डेवलपर ने धार्मिक शेहरों में बीते कुछ समय के दौरान जमीनों पर कबजा कर रिजिडेंशियल प्रोजेक्ट भी लौँच कर दिये है मिली जानकारी के मताबिक रियल स्टेट सेक्टर से जुड़े कई लोगों के हवाले से ये दावा किया गया है रिपोर्ट बताती है इसका असर हो रहा है कि इन शेहरों में नए प्रोजेक्ट लौँचिंग की गतिविदियां अब तेज चल रही है रियल स्टेट सेक्टर के लोगों का मानना है कि धार्मिक महत्वर रखने वाले शेहर लोगों को खासा अकरशित करते हैं इसकारण लोग धार्मिक केंद्रों के आसपास बसना भी पसंद करते हैं उन में अस्थानिय लोगों के साथ-साथ बहरी लोग भी शामिल हैं जो धार्मिक शेहरों में घर खरीदने में रूचि दिखा रहे हैं लोगों के दल्चस्पी पर्सनल यूज के साथ साथ निवेश के कारण भी है लोगधार्मिक शेरों को अध्यात्मिक महत्व के साथ इस कारण भी पसंद कर रहे हैं कि वे रिटार्मेंट के बाद वहां जाकर बस सकें रिपोर्ट के अनुसार तिरुपती में एक प्रोजेक्ट को लाँच किया गया है उसमें 1900 रेजिडेंशियल यूनिट है प्रोजेक्ट के 2027 तक पूरा होने की भी उमीर है क्रिडाई ने वरारसी में हाल ही में डेवलपर्स का एक कारेक्रम किया जिसमें कई रियल स्टेट कंपणियों ने वहां जमीन खरीदने की दिल्चस्पी जाहिर की उत्रप्रदेश सरकार ने आयोध्या में हजार एकड में टाउंचिप बनाने की योजना तयार की है जर्वरी में राममंदिर के उगाटन के बाद आयोध्या में प्रॉपर्टी मार्केट में खासी तेजी देखी जा रही है और जमीनों के दाम आस्मान छू रहे है